हलो दोस्तो जेह हिंटू एवरिवन तो दोस्तो आज जो है अपनी स्यूडियो में बात करने वाले हैं नेशनल डिफेंस अकेडमी के बारे में तो दोस्तो इसका रिकूरूमेंट आ चुका है बहुत जल्द ही इसका आपका ओनलाइन फॉरम स्टार्ट होने वाला है यानि 27 27 जनवरी से आपका जो है ओनलाइन फॉरम स्टार्ट होने वाला है यह भी दोस्तों में आपको दिखाने वाला हूं कौन सी साइट से आपको फॉरम फिलप करना है A to Z information में आपको बताने वाला हूं इसलिए दोस्तों इस वीडियो कं तक जुरू देखना और साथ ही अगर पहले बार चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जुरू कर लें ताकि नेक्स अप्डेट जो है आप तक पहुंच सके तो दोस्तों इसके पहले जो मैंने एंडिय का एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर आपको बताया गया था कि 108 मैं आपकी विकेंसी है तो चलो दोस्तों मैं आपको एक बार दिखा देता हूं तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह जो है ओफीसियल वेबसाइट है नेसनल डिफेंस अकेडमी खड़कवासला पूने तो दोस्तों इसी पे जो है आपको यह फूल नोटिपिकेशन भी मिल जाएगा दोस्तों ल जनल इंट्रेक्शन जनल इंट्रेक्शन के अंदर दोस्तों आपको आल प्रोसेस जो इसमें बताया गया है सेलेक्शन प्रोसेस आपको इसमें बताया गया है और कौन कौन कंडिडेट जो है इसके लिए अपलाई कर सकते हैं तो दोस्तों विकेंशी तो मैंने पिछले नोटिपिकेशन दिखा थो लास्ट येज़ का फूलन नोटिपीचेंशन था उसके अकोरडिंग दौस्तों मैंने बताय थाब ही जो इसका नया नोटिपिकेशन आया है भी स्के अकोरडिंग भी दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं LDC के बारे में तो दोस्तों LDC में आपके पास 12th पास होना चाहिए किसी भी यूनिवर्शिटी या बोर्ड से बाकि दोस्तों इसमें टाइपिंग टेस्ट आपको पता है कितना क्या होता है अगला जो है इस्टेनोगराफर के अंदर भी दोस्तों सेम आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहने वाली है अगला जो है ड्राफ्ट में के अंदर ड्राफ्ट में के अंदर दोस्तों 12th पास होना चाहिए प्लस में आपके पास टू एर का डिपलोमा होना चाहिए ड्राफ्ट मैंशिप के अंदर उसके अलावा अगर आपके पास ITI है प्लस में दो साल का experience है तो भी दोस्तों आप इसके लिए apply कर सकते हैं अगला दोस्तों cinema का है इसके regarding भी दोस्तों मैंने पिछले वीडियो में आपको बता दिया था और कुक के अंदर भी दोस्तों बार भी पास होना चाहिए और प्लस में दो साल का आपके पास experience होना चाहिए अगला दोस्तों प्रिंटर का है प्रिंटर के अंदर भी आपके पास वरक experience होना चाहिए अगला दोस्तों कार्पेंटर के अंदर बी दोस्तों सैम दिया हुआ है अगला है क्षिक्स मैंके ने ंदर दोस्तों आपके पास six month Casey कंति फाइर्फाइटिंग के आपके पास certificate होना चाहिए है उसके 파ाइप अगला अगला है दोस्तो साइकल रिपियर का इसमें दोस्तो टेंथ पलस में एक साल का एक्सपिरेंस आपके पास होना चाहिए अगला है प्रिंटिंग मसीन ओपरेटर का तो दोस्तो इसमें भी जो है आपके पास टेंथ पलस में एक साल का वरक एक्सपिरेंस होना चाहिए अगला द सबसे पहले जो है आपका इसमें रिटन एक्जाम होने वाला है तो दोस्तो रिटन एक्जाम से पहले इसमें आपको दियावा है मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपका सोल लिश्टिस किया जाएगा दोस्तों यानि विकेंशी का दोस्तों नंबर ओफ विकेंशी और कटेगरी वाई दोस्तों लग भग इसमें दियावा है अप टू टेन टाइम से या इससे थोड़ा अधिक भी दोस्तों बुलाए जा सकता है आपको दस गुना कंडिडेट को दोस्तों नेक्स्ट फेज के लिए या रिटन एक्जाम के लिए दोस्तों आपको बुलाए जाएगा और रिटन एक्जाम में क्वालिफाई होने वाले कंडिडेट जो है चार टाइमस दोस्तों इसमें बुलाए जाएंगे यानि फोर टाइमस नेक् सलेबस आपका इसमें क्या रहने वाला है दोस्तों इसमें यह बता गया नहीं है कौना सबजेक्ट कितने मांक्स काएगा बड़ दोस्तों इसमें दिया हुआ है टेंथ और ट्वल्थ का इंग्लीज मैथेमेटिक से साइन्स और क्यूशन ओन जर्नल अवालेंस विल बी सिमिलियर इस्टेंडर्ड एंग्लीज रिजिनिंग या जर्नल साइन्स आप से दोस्तो पूछा जा सकता है दोस्तो इसमें प्रोपर जो है मैंशन किया वा नहीं है दोस्तो आपका रिटेन एक स्किल्ल टेस्ट भी दोस्तो आपका रहने वाला है सेलेक्शन ने बी मैर इस्टेक लियों दा बैसिस अमयरिंट और रिटेन टेस्ट है पर सतो आपका जो यह ट्रेट्ट टेर्षट होने वाला है यह ओनली कौालिफाइन नेचर का है subject to candidate qualifying the test skill test दोस्तों आपको only qualify ही होना इसमें आपका किसी परकार का number इसमें नहीं जुडने वाला है दोस्तों only qualify nature का है आपका selection only आपका written exam पे होने वाला है तो दोस्तों आपके forum जो है 27 जनवरी से start हो जाएंगे दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें जो flash new चल रही है इसके अंदर भी आपको दिखाया गया है कि 27 जनवरी से आप जो है online forum start कर सकते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे forum apply करने के लिए दोस्तों इसमें लिखावा है apply online तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको नहीं क्या होगा अगर आप पहली बार forum apply कर रहे हैं तो दोस्तों create new account पे आपको click करना है तो दोस्तों इसमें interaction कुछ दिये हुए हैं उसके बाद उस्तों आपको fill up करना है अपना first name middle name लास्ट नेम उसके बाद उसके बाद उसके अपना डेटो बर्त mobile number email id और password और दोस्तों आगला आपका जेंडर सेलेक्ट करना है उसके बाद केपचा नंबर सेलेक्ट करने के बाद आपको register login कर देना है यहाँ पे दोस्तों register login हो जाएगा दोस्तों अभी जो है आपका link यह अक्टिवेट नहीं किया गया है आप जो है 27 जनवरी से forum online बरना स्टार्ट कर सकते हैं अपना तो दोस्तों जैसे इसका online forum स्टार्ट हो जाता है आपको जुरूर बताए जाएगा कैसे जो है आपको forum fill up करना है तो दोस्तों आज के वीडियो में पर सितना ही धन्यवाद दोस्तों जैहिन